Welcome friends to my YouTube channel Trick to Learn Pharmacological CLASSIFICATION. आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे CHOLINERGIC DRUGS के बारे में। सो फ्रेंड्स देखिए, ये जो है आपका CHOLINERGIC DRUGS है, या इसी को हम कह सकते हैं cholinomimetics या parasympathomimetics. Okay, so in the category of the cholinergic drugs, first category है आपकी Cholinergic एगोनिस्ट की। ओके, सो Cholinergic एगोनिस्ट में अगेन दो सब कैटेगरीज डिवाइडेड है। So first one is choline ester and second one is alkaloids. Choline esters में जो drugs होती हैं that is acetylcholine, carbachol, methacholine and bethanechol. And जो एल्केलॉइड कैटेगरी है इसमें जो drugs that is arecoline, muscarine and pilocarpine. So यदि आप बिना TRICKS के यदि उसको इजीली याद कर पाए तो बहुत अच्छी बात है, बट यदि आपको याद नहीं हो पा रहा है तो देखते हैं कुछ TRICKS के बारे में। अब देखिए, जब यहाँ पे आप Cholinergic एगोनिस्ट की बात करते हैं तो दो कैटेगरीज है, कोलिनिस्टर, एल्केलॉइड। तो आप सपोज करिए कि एक कूली है, है ना, तो वो जो कूली है वो अलका से कुछ कहता है, राइट। कूली जो है वो अलका से कुछ कह रहा है। Coolie means choline ester, Alka means alkaloid, है ना, दो कैटेगरीज हैं। कूली क्या कह रहा है अलका से? एसी कार में बैठो। ओके, कूली ने कहा एसी कार में बैठो। AC means acetylcholine, car means carbachol, में मीन्स मेथाकोलिन, बैठो मीन्स बेथानिकॉल, राइट। सो अलका जो है वो कहती है अरे मस्त पिलो है कार में। ओके, अरे मस्त पिलो है कार में। अरे मीन्स अरेकोलिन, मस्त मीन्स मस्कैरिन, पिलो है कार में, that is pilocarpine. Okay, so आप ये drugs याद कर पाएंगे इस ट्रिक के थ्रू। नेक्स्ट कैटेगरी जो है दैट इज एंटीकोलिनेस्ट्रेज। जैसा आप देख पा रहे हैं एंटीकोलिनेस्ट्रेज एक्चुअली जो एंजाइम होता है कोलिनेस्ट्रेज उसको इनहिबिट करने वाली drugs हैं ये। सो ऑब्वियसली इसका जो इफेक्ट होगा वो cholinomimetics ही होगा। Okay, so in the anticholinesterase यहाँ पे भी दो कैटेगरीज आएंगी, एक रिवर्सिबल आएगी और दूसरी है irreversible. Okay, so in the irreversible there are two sub categories, carbamates and acridine. आपको केवल यहाँ पे ड्रग की जो कैटेगरीज है वो आपको याद करना है कि जो रिवर्सिबल है वो डिवाइडेड है टू पार्ट्स में, कार्बामेट एंड एक्रीडीन में। ओके, अब जो कार्बामेट की drugs है वो है आपकी edrophonium, galantamine, donepezil, rivastigmine, pyridostigmine, neostigmine and physostigmine. यहाँ पे देखिए चारों जो drugs है सब में लास्ट में लगा हुआ है स्टिग्मिन। ओके, एंड एक्रीडीन में जो ड्रग है दैट इज़ टेक्रीन, केवल एक ड्रग है इसमें। सो देखते हैं इसको कैसे याद करना है। देखिए कार्बामेट्स, ओके, कार्बामेट्स में यहाँ पे देखिए एड्रोफोनियम के लिए मैंने लिखा है एड्रो, गैलेंटामीन के लिए लिखा है गैलन, डोनेपेजिल के लिए लिखा है दोनों, दोनों, राइट, रिवा के लिए रिवा, पायरिडो के लिए पारो, नियोस्टिग्मीन के लिए लिखा है नियो, नियो मीन्स नया, राइट, सो नया, एंड फाइसोस्टिग्मीन, फाइसो मतलब फैसला, ओके, फैसला को मैंने कोरिलेट किया है फाइसो से। अब ट्रिक कैसे याद करनी है, आप सपोज करिए कि जब भी आप कार्बामेट्स की हम बात करेंगे रिवर्सिबल में, ओके, तो हम थोड़ा मेमोराइज करेंगे कि हम कहाँ पर है, रिवा में, ओके, हम कहाँ पे है, रिवा में। अब आपको रिवा याद कैसे आएगा, ये देखिए यहाँ लिखा है रिवर्सिबल, ओके, जैसे ही टर्म आएगा रिवर्सिबल आपको ध्यान आ जाएगा कि हम कहाँ पर है, रीवा में। अब रीवा में क्या हुआ था, <clears throat> देखिए यहाँ पे दो व्यक्ति थे जो कुछ हेड होंगे। पहला व्यक्ति है एड्रो और गैलन, है ना, दो व्यक्ति हैं। सो एड्रो गैलन दोनों ने रीवा में पारो को नया फैसला सुनाया, ओके, एड्रो एंड गैलन दोनों ने रीवा में पारो को नया फैसला सुनाया। सो एड्रो से एड्रोफोनियम याद हो जाएगा, गैलन से गैलेंटामीन याद हो जाएगा, दोनों दैट इज डोनेपेजिल, रीवा रिवास्टिग्मीन, पारो पायरिडोस्टिग्मीन, नया नियोस्टिग्मीन एंड फैसला फाइसोस्टिग्मीन। आपको बस मेमोराइज करना है कि जब भी रिवर्सिबल आएगा आपको याद आना चाहिए कि फर्स्ट कैटेगरी कार्बामेट थी और हम कहाँ थे, रीवा में थे, ओके। और सेकंड कैटेगरी है एक्रीडीन, एक्रीडीन यहाँ पे है टेक्रीन। तो यहाँ देखिए थोड़ा कुछ ए सी आर आई एक्री, और यहाँ क्या है T A C R I that is टेक्री, सो एक्री टेक्री, ओके। इसको आप फटाफट, अ, बोलने का कोशिश कीजिए, एक्री टेक्री, तो आपको याद हो जाएगा acridine and tacrine, okay. Next category की तरफ बढ़ते हैं जो है आपका इरिवर्सिबल, ओके, जो एंटीकोलिनेस्टेज का ही सेकेंड पार्ट है इरिवर्सिबल। इरिवर्सिबल कैटेगरी भी दो पार्ट में डिवाइडेड है, ऑर्गेनोफॉस्फेट एंड कार्बामेट्स। ऑर्गेनोफॉस्फेट में जो drugs है that is tabun, malathion, soman, sarin, diazinon, echothiophate and dyflos. And carbamates में carbaryl and propoxur, okay. So organophosphate में जो drugs हैं टेबून, टेबून को मैंने लिखा हुआ है तब्बू, ओके, एक लड़की का नाम है। माला, ये भी एक लड़की है। सोमैन, सोमैन को मैंने लिखा है सोनम, राइट। तब्बू, माला और सोनम तीनों ही गर्ल्स हैं। सेरीन, सेरीन को लिखा है सारी, diazinon that is di, echothiophate इकथालीमेम एंड डाइफ्लोज दैट इज फ्लो। देखिए यहाँ जो टर्म है फ्लो, So flow को मैं कोरिलेट करता हूँ डाइफ्लोज से। ओके, सो यहाँ पे जो टैबून है that is Tabu, Tabu, Mala and Sonam ने सारी डाई एक थाली में फ्लो कर दी। ओके, तब्बू, माला, सोनम तीनों ने सारी डाई एक थाली में फ्लो कर दी, राइट। Then carbamate, carbamate में आता है कार्बोरिल एंड प्रोपॉक्सर। देखिए इसको कैसे याद करना है, यहाँ पे जो कार्बामेट है सी ए आर बी, यहाँ भी देखिए C A R B A, okay, पांच लेटर्स है जो इसमें कॉमन है, बस आपको आर वाई एल लगाना है। ओके, सो जब भी आप कार्बामेट की बिल्कुल लास्ट कैटेगरी में पढ़ रहे होंगे इरिवर्सिबल की, इसमें कार्बामेट में याद रखिए सी सी पी है ना, first C for carbamate, second C for carbaryl and P for propoxur. Okay, so friends, uh, these are the tricks to memorize the cholinergic drugs or cholinomimetic drug. यदि आपको इसको याद करने में कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, एंड यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.